नमस्कार आपका स्वागत देदार नामा टीवी पे मैं पुनम आपके साथ राहुल गांदी को तीन साल के लिए नया पास्पोर्ट मिलेगा इस मामले पर दिल्ली की राउ जैवेनिश कोट में शुकरवार को सनवाई हुई कोट ने कॉंग्रिस नेता राहुल गांदी की नया पास्पोर्ट जारी करने की याच्चिका मनजूर कर ली है लेकिन कहा है कि कोट ना नो अबजेक्शन सर्टिफिकेट केवल तीन साल के लिए वैद है मानहानी केस में संसर सदेसता राध होने के बाद राहुल गांदी ने अपना डिप्लोमेटिक पास्पोर्ट सरेंडर कर दिया था उन्होंने नया पास्पोर्ट जारी की जाने की मांग की थी सुप्रमाण्यम स्वामी ने राहुल की आच्चिका का विरोध करते वे कहा था कि दस साल के लिए पास्पोर्ट देने की जरुवत क्या है केवल एक साल के लिए पास्पोर्ट दिया जाए राहुल से चुड़े दूसरे मामलों पर विचार के बादी इस पर फैस्टा दिया जाना चाहिए बता दें कि नीता राहुल गांदी 28 मई को अमेरिका जाना चाहते हैं जहां वेस्चेन पोर्ड विश्वित धालाय में एक एवेंट में शामिल होंगे वहां 29-30 मई को राहुल प्रवासी भारती उसे मिलेंगे 13 अपरेल 2019 में लोगसभा चुनाओं से पहले करनाटक के कॉलार में एक रेली के दोरान राहुल गांदी ने कहा था चोरों का सन्य मोदी है सभी चोरों का सन्य मोदी क्यों हता है चाहे वालरित मोदी हो या निरव मोदी चाहे नरेन मोदी इसके बाद सूरत पश्चिम के बीजेपी विदायक पुर्णेश मोदी ने राहुल के खिलाफ मान हानी का केस किया था उनका कहना था कि राहुल ने हमारे पुरे समाज को चोर कहा है और यह हमारे समाज की मानहानी है इसी के साथ बने ने राज रामा टीवी के साथ